adipurush मेरी अकेली फिल्म है। जब मैं अपने ऑफिस में, जहां मेरा राइटिंग पैड है, जब मैं लिखने जाता था तो मैं जूते बाहर छोड़ के आता था।
है सच में? और क्या लिखते थे? तेरी बुआ की बगीचा लंका लगा देंगे, कपड़ा तेरे बाप का।
Control, control, Uday.
अच्छा भाई, जब इसका टीजर आया था तो कितना बड़ा बवाल हुआ था ये तो आप जानते ही होंगे। तब हमारा डायरेक्टर साहब जी ने ऑडियंस को थोड़ा शांत करने के लिए कहा था कि इतना उत्तेजित काहे हो रहे हो।
चाहते हैं
ये टीजर है, ये ट्रेलर भी नहीं है। फिल्म आने दो, फिल्म देखेंगे।
तो हमने भी सोचा था कि हाँ भाई ये तो सिर्फ एक टीजर है, इसमें वीएफएक्स ही तो खराब लग रहा है, कोई बात नहीं, मूवी आने दो, वीएफएक्स खराब हुई तो भी काम चला लेंगे। ये सोच रखकर हम मूवी आने का वेट किए। और अब आठ महीना बाद जब मूवी आने के बाद उसे मोबाइल पे नहीं बड़े स्क्रीन पे थ्री में बड़े स्क्रीन पे देखा तो पता चला भाई असली प्रॉब्लम तो वीएफएक्स में था ही नहीं यार, उसके बारे में तो कोई बात ही नहीं कर रहा। टीजर में असली प्रॉब्लम नहीं था, असली प्रॉब्लम तो मूवी के अंदर था। बोले तो ऑडियंस की आवाज उठाने पर जो इसके मेकर्स मूवी को छह आठ महीना आगे धकेल दिए, वो वीएफएक्स तो असली प्रॉब्लम था ही नहीं, असली प्रॉब्लम तो अब इसका डायलॉग बन रहा है। रामायण रामायण के पात्र का स्वभाव, रामायण का प्रेजेंटेशन प्रॉब्लम बन रहा है। मतलब सिर्फ वीएफएक्स से तब ऑडियंस इतना नाराज थे, तो सोचो अगर वो टीजर के टाइम पर ये सब डायलॉग के बारे में, रामायण से छेड़छाड़ के बारे में पता चल जाता तो क्या होता। adipurush के मेकर्स ने जो गेम खेला है ना भाई, आप सुनकर दंग रह जाओगे। स्टार्टिंग से लेकर लास्ट तक इसका मेकर्स क्या सब नाटक किए हैं, हम उन सब के ऊपर आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो कुर्सी की पेटी बांध लो गाइस और तैयार हो जाओ, मौसम बिगड़ने वाला है।
हम ओरिजिनल रामायण से हटे हैं क्या? हमने उसको मॉडर्नाइज करने का कोई प्रयास किया है?
ये हाँ किया है भाई, हाँ लिया है भाई,
क्या हमने कोई अलग टेक लिया है? तो इसका सीधा जवाब यह है देवांग जी, बिल्कुल नहीं।
मरवाएगा ये,
बिल्कुल नहीं किया।
जो रामायण लोगों ने सुनी है, पढ़ी है, देखी है, एग्जैक्टली वही रामायण है,
चल फेंकता जा, रिलीज के बाद जो होगा देखा जाएगा।
कुछ भी अलग नहीं है।
तो भाई इनका कहना है कि ये रामायण का आधुनिकीकरण करने का प्रयास नहीं किए है, कोई अलग टैग नहीं लिए है, रामायण जैसा था बिल्कुल वैसा ही बनाया है, करेक्ट?
करेक्ट।
तो फिर ये क्या है? पहले लुक का देखा जाए तो भाई इसमें राम को देखो, हमेशा क्रोधित दिखाया, कपड़े पहनाया, चप्पल पहनाया, कवच पहनाया, मूछ और सफेद कपड़ा पहना के जीसस क्राइस्ट बना दिया और बोलते हैं मॉडर्नाइज नहीं किया। लक्ष्मण को देखो, जानकी के पहनाव को देखो, और लंकापति रावण की फैमिली की तो हम क्या ही बताए। इन सबके छपरी हेयर स्टाइल के बारे में हम बात नहीं करेंगे, पर आप एक बार इन सब पात्र को देखो और बताओ, कोई इनका बात सुने या नाम जाने बिना बता सकता है ये कौन कौन है? या रामानंद सागर के रामायण कोई पहली बार देखते हुए भी बता देता था कि ये रावण होगा, ये विभीषण होगा, ये इंद्रजीत होगा, ये कुंभकर्ण होगा। पर यहाँ तो जो चल रहा है देख कर कौन बोल पाएगा कि ये टेटू की दुकान इंद्रजीत है, ये विभीषण है, ये कुंभकर्ण है। सब कलयुग का दो हज़ार तेईस की लग रहे हैं भाई। और हमारा राइटर का कहना है कि मॉडर्नाइज नहीं किया गया। फिर आप हमारा वानर सेना को भी देख लो, भाई साहब रामायण में वो ऐसे दिखते थे। अब डायलॉग, हमारा डायलॉग राइटर सब क्या बोल रहे थे?
adipurush मेरी अकेली फिल्म है। जब मैं अपने ऑफिस में, जहां मेरा राइटिंग पैड है, जब मैं लिखने जाता था तो मैं जूते बाहर छोड़ के आता था।
बिल्कुल बिल्कुल। और जूते बाहर रख के आने के बाद क्या लिखते थे? तेरी बुआ की बगीचा, कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, लंका लगा देंगे। हनुमान जी के लिए ये डायलॉग लिखते थे, मेरे एक शपोले ने तुम्हारे इस शेष नाग को लंबा कर दिया। इंद्रजीत के लिए ये डायलॉग लिखते थे, आज खड़ा है कल लेटा हुआ मिलेगा। अंगद के लिए ये डायलॉग लिखते थे, एक दूत ने तेरी लंका फूक डाली, जानकी के लिए ये डायलॉग लिखते थे, फूक डाली मतलब रामायण में सब ऐसे बोलते थे, ऐसे बोलते थे तो जूते उतर के डायलॉग लिखने का क्या फायदा सर जी बताओ। और हम ऑडियंस टीजर के टाइम क्या बोल रहे थे, भाई वीएफएक्स चाहे जैसा भी हो, प्रभास की लुक चाहे जैसा भी हो, पर डायलॉग कड़क है। धस जाइए धरती या चटक जाए आकाश, न्याय के हाथों होकर रहेगा न्याय का सर्वनाश। क्या बात है। पर हमें क्या पता था कि अंदर तेरे बाप के बगीचा जैसा डायलॉग भी देखने मिल जाएगा। अब माना आपने इसके अंदर बहुत से बवाल डायलॉग भी लिखे हैं, पर कुछ ऐसे छपरी डायलॉग लिखने की भूल की वजह से आपको उसका भी क्रेडिट नहीं मिल रहा, क्योंकि पांच डायलॉग ही क्यों ना हो, आपसे ये भूल रामायण का डायलॉग लिखते टाइम हुआ है साहब जी। खैर अब स्टोरी, वो बोल रहे थे ना,
जो रामायण लोगों ने सुनी है, पढ़ी है, देखी है, एग्जैक्टली वही रामायण है, कुछ भी अलग नहीं।
तो अब स्टोरी के ऊपर थोड़ा चलो नजर डालती है और देखते हैं कि कैसे रामायण और adipurush दोनों का स्टोरी बिल्कुल सेम है। पहला इसमें दिखाया गया है कि रावण को वरदान मिला है, वो घर के भीतर बाहर ऊपर नीचे आजू बाजू नहीं मरेगा, दिन में रात में जल में वायु में नहीं मरेगा, देव या दानव के हाथों नहीं मरेगा। पर असल में देखा जाए तो ये वरदान भक्त प्रहलाद के पिता हिरण्यकश्यप को मिला था, ना कि रावण को। रावण को तो एक और वरदान मिला था जिसमें वो भी किसी के हाथों नहीं मरता, पर अहंकार में आकर वो मानव और वानर का नाम लेना भूल गया था, इसलिए भगवान विष्णु उसे मानव जन्म लेकर मारने आए थे। पर इसके मेकर्स क्या किए हैं, सत्य युग का वरदान को त्रेता युग में दिखाई है और बोल रहे हैं
एग्जैक्टली वही रामायण है, कुछ भी अलग नहीं।
फिर अगला मुकुट, भाई आप इसमें रावण, विभीषण, इंद्रजीत, कुंभकर्ण जिस किसी को भी देख लो, उनके ऊपर का माला खाली रहता है, बोले तो किसी के सर पे मुकुट नहीं दिखता। अरे भाई वो लंका का राजा है यार, मुकुट ना से कम से कम बाजूबंद, कुंडल या सोने की माला वगैरह या कुछ तो पहना लेते, पर नहीं, adipurush के लंका में सोने की कमी है कि क्या है पता नहीं, पर किसी को भी ऐसा कुछ पहना हुआ नहीं दिखाते। यहाँ तक कि भगवान ब्रह्मा को भी बिना मुकुट के दिखाए है यार, एक बाबाजी के जैसे। तो क्या सृष्टिकर्ता ब्रह्मा ऐसे आए थे? रावण लंका का राजा होते हुए भी कभी राजमुकुट नहीं पहना पहना था। मतलब इसमें रामायण से अलग दिखाए हैं और बोल रहे हैं कि
एग्जैक्टली वही रामायण है, कुछ भी अलग नहीं।
इसमें दिखाया गया है लक्ष्मण जब मूर्छित हो जाते हैं तो द्रोणागिरी पर्वत पर संजीवनी बूटी मिलने के बाद विभीषण की पत्नी बताते हैं। तो क्या रामायण में भी संजीवनी बूटी की बात विभीषण की पत्नी ही बताते हैं? नहीं, रामायण में संजीवनी बूटी की बात एक वैद्यराज बताते हैं। विभीषण तो किस अस्त्र की वजह से लक्ष्मण मूर्छित हुए वो बताते हैं, वो भी विभीषण, हाँ, उनकी पत्नी नहीं। पर इसके मेकर्स इसे भी रामायण से अलग करके बदल दिए हैं और बोल रहे
एग्जैक्टली वही रामायण है, कुछ भी अलग नहीं।
और अब रावण का अंत, इसमें दिखाया गया है राघव बजरंग के ऊपर चढ़े, तीर निकाले, छोड़ दिए, रावण खत्म। तो क्या रामायण में रावण की अंत ऐसे हुआ था? नहीं भाई, रामायण में कई कोशिशों के बाद भी जब रावण नहीं मरता तो श्री राम को विभीषण कहते हैं कि रावण के नाभि पर तीर मारो, तब जाके वो मरेगा। तो विभीषण के मदद से श्री राम रावण को मार पाते हैं। पर यहाँ तो विभीषण को दिखाया ही नहीं, कुछ और ही दिखाया है और बोल रहे
एग्जैक्टली वही रामायण है, कुछ भी अलग नहीं।
क्या है भाई ये? वैसे इतना ही नहीं, इन्होंने रामायण से अलग करके और भी बहुत से मिस्टेक्स किए हैं, जैसे कि जानकी की एंट्री करवाते हैं पर बिना पल्लू के। भाई वो रावण के सामना भी पहले बिना पल्लू के ही दिखाते हैं, बस वो भिक्षा देते टाइम पल्लू के साथ दिखाया है। हनुमान जब पहली बार लंका में जाते हैं तो साथ में गदा नहीं लेते, विभीषण राघव की टीम में चले जाते हैं, रावण को पता नहीं चलता। रावण को ही उनको लंका से निकालना था ना, बजरंग समुद्र लांघते हैं, लंका दहन करते हैं, पर्वत उठाते हैं, पर कभी भी जय श्री राम नहीं बोलते। अरे बजरंग क्या, इसमें कोई भी वानर सेना फर्स्ट से लेकर लास्ट तक कभी भी जय श्री राम नहीं बोलते। जय श्री राम तो बस बैकग्राउंड में ही बजता है। रामायण को किस वजह से जाना जाता है बताओ? माता पिता भाई मित्रता किसी का प्यार इसमें नहीं दिखाए, पर मर्यादा पुरुषोत्तम राम कथा में वो अश्लीलता दिखाए। वो कपड़ा चेंज करने वाला सीन को दिखाने का क्या जरूरत था भाई? रामायण के बहुत से चरित्र को ही काट दिए और जिन्हें रखे थे नल नील सुषेण जैसे चरित्र को भी कोई टाइम नहीं दिए, पर कपड़ा बदलने वाला सीन को डालना नहीं भूले। हाँ क्या कर रहे हो भाई? आप रामायण ही बना रहे हो ना?
नहीं।
क्या मतलब नहीं?
फिल्म का नाम है adipurush. जब हम adipurush बना रहे हैं तो पहली बात तो दो तीन चीजें मैं एकदम स्पष्ट कर दूं, मैंने पहले भी कही है और अभी स्पष्ट कर देता हूं। हमने रामायण नहीं बनाई है, हम रामायण से प्रेरित हैं।
अच्छा। चल झूठा।
हमेशा हमारा अगर आप डिस्क्लेमर भी देखेंगे तो हम यही कहते रहे कि भाई हमारे लिए तो बड़ा आसान था कि मार्केटिंग की स्ट्रेटजी के हिसाब से भी हम फिल्म का नाम रामायण रख देते।
झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ बोलती जा रही है, शर्म नहीं आती।
अच्छा, मार्केटिंग का खेल नहीं खेलना था तो आप हनुमान जी के लिए हर थिएटर में एक सीट खाली क्यों छोड़ रहे थे? वाह भाई, मतलब कुछ दिन पहले ये बोल रहे थे कि ये वही रामायण है हमारे लिए,
ये सिनेमा नहीं है, ये हमारी मिशन है।
कि भगवान राम का जो यश है, जो उनकी कीर्ति है, वो उज्जवल होकर पूरी दुनिया में पहुंचे।
और अब जब मूवी रिलीज हो गया तो हमने रामायण नहीं बनाई, बनाई होती तो मार्केटिंग के लिए टाइटल रामायण नहीं adipurush क्यों रखते, है ना भाई? सीधा बोलो ना, आपको पैसा कमाने के लिए रामायण के नाम पर एक एक्शन मूवी बनाना था, भगवान का नाम पूरी दुनिया में पहुंचाने की बात क्यों कर रहे हो? अगर ऐसा होता या नए जनरेशन के बच्चों को सच में रामायण बताने का इरादा होता तो क्लाइमेक्स कभी चालीस मिनट का नहीं रखते, उस चालीस मिनट में और भी बहुत से बातों को कवर करने की कोशिश करते, ठीक है। फिर भी अगर नहीं हो पा रहा तो रामायण की ट्रायोलॉजी बनाने की कोशिश करते, पर कभी ऐसे बाकी बातों को जल्दी से निपटा के क्लाइमेक्स के लिए टाइम नहीं बचाते। और क्या बोल रहे थे?
आने वाला युग हमें इसके लिए याद करेगा।
हाँ हाँ क्यों नहीं, जो काम किए हो दुनिया आपको जरूर याद करेगा, है ना भाई लोग। और ये तो अब शायद आप भी जान ही गए होंगे कि मेकर्स बोल रहे हैं जिससे ऑडियंस की भावनाओं को आहत हुई है उन सारी चीजों को बदला जाएगा। आप बोल दिए और हम यकीन कर लिए, क्योंकि आठ महीना पहले भी ये बोलकर मूवी को पोस्टपोन किया गया था और बदला क्या? कुछ नहीं, बस लाइट को डार्क कर दिया। बदलाव किए है बोल के ट्रेलर में हनुमान जी के पैरों से चप्पल को हटा दिया, पर क्या मूवी में से चप्पल को निकाला? नहीं। क्या मस्त ऑडियंस को मूर्ख बनाया रे, मानना पड़ेगा। खैर तो भाई बस ये था पूरा मसला। आशा है कि मेकर्स के गेम के बारे में आप सब समझ गए होंगे। फिर भी आपको इन सब के बारे में क्या कहना है मैं comment करके जल्दी बताओ। बाकी अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई सब्सक्राइब कर लो।